हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके mcom programme के बारे में। आज की इस वीडियो में हम mcom programme की Fees और इसके एडमिशन Process, Assignment और Exam पैटर्न के बारे में बात करेंगे कि ये सारी चीज़ें आपको कब कब करनी होती हैं। तो दोस्तों आइए आज की इस वीडियो में हम mcom के बारे में जानते हैं। तो सबसे पहले अगर आपको mcom का प्रोग्राम करना है तो आपको ignou की ऑफिशियल वेबसाइट पर आना है। यहाँ पर जब आप एडमिशन पोर्टल पर आते हैं तो सबसे पहले आपको mcom के बारे में सारी डिटेल मालूम होनी चाहिए। तो सबसे पहले आपको इसकी डिटेल मालूम करनी है तो आपको प्रोग्राम इंफॉर्मेशन पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको सर्च करना है mcom। जब आप यहाँ पर सर्च करते हैं mcom तो यहाँ पर mcom आ जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पर इसकी जो डिटेल है वो ओपन होकर आ जाएगी। इसमें सबसे पहले आपको बताया गया है ये ओडीएल मोड में प्रोग्राम है, ये आपका डिग्री प्रोग्राम है। इसके बाद टू इयर्स इसका ड्यूरेशन है। मीडियम आप इंग्लिश से भी कर सकते हैं और हिंदी से भी कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर Eligiblity Criteria बताया गया है, तो आप किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएट होने चाहिए। इसके बाद Fees स्ट्रक्चर यहाँ पर आपको बताया गया है और इसके बाद प्रोग्राम कोऑर्डिनेटर का नेम यहाँ पर आपको बताया गया है। किस किस रीजनल सेंटर और स्टडी सेंटर में ये प्रोग्राम ऑफर किया जाता है वो सारी डिटेल भी यहाँ पर आपको बताई गई है। ऐसे आप यहाँ पर अपने mcom programme के लिए एडमिशन ले सकते हैं। सिंपली आपको क्या करना है, एडमिशन पोर्टल पर आना है, click here for new registration पे क्लिक करना है। Then आप यहाँ से mcom में एडमिशन ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं mcom programme के पैटर्न के बारे में, एग्जाम, Assignment, ये सारी चीजें इसमें कब कब होती हैं। दोस्तों सबसे पहले तो ये मास्टर ऑफ कॉमर्स, ये इसकी प्रोग्राम गाइड है, इसमें आपको सारी डिटेल मिल जाएंगी। अगर आपको mcom programme की प्रोग्राम गाइड चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ के आप ये प्रोग्राम गाइड ले सकते हैं। इसमें आपको mcom के बारे में सारी डिटेल मिल जाएगी, कौन-कौन से सब्जेक्ट आपको टू इयर्स के अंदर पढ़ाए जाने हैं और कौन सा ये प्रोग्राम है, कैसा प्रोग्राम है, सेमेस्टर वाइज है या फिर ईयरली वाइज है, ये सारी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। सबसे पहले तो ये प्रोग्राम जो है आपको जनवरी और जुलाई दोनों सेशन में ऑफर किया जाता है। इसके बाद आपका ये जो प्रोग्राम है इसका जो ड्यूरेशन है वो टू इयर्स का है मिनिमम, और मैक्सिमम फोर इयर्स में आप इसे कंप्लीट कर सकते हैं। अगर आपने अपनी बैचलर डिग्री कंप्लीट कर ली है तो आप इस प्रोग्राम को कर सकते हैं। इसके बाद इसकी जो Fees है वो नाइन थाउजेंड रुपीज़ पर ईयर रखी गई है। अगर आप एडमिशन लेते हैं तो उस टाइम पे आपको थ्री हंड्रेड रुपीज़ एक्स्ट्रा देने होंगे जो आपकी रजिस्ट्रेशन Fees होगी, और नौ हज़ार रुपये आपके पर ईयर लगेंगे, यानी फर्स्ट ईयर आपके नौ हज़ार और सेकेंड ईयर आपके नौ हज़ार रुपये लगेंगे और फर्स्ट ईयर आपको three hundred rupees registration charge अलग से देना होगा। इसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है, जैसा कि आप यहाँ पर नीचे जाएंगे तो नीचे जाने के बाद आपको सारी डिटेल यहाँ पर मिल जाएंगी। जैसे कि मैं यहाँ पर नीचे गया तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपको यहाँ पर फोर सेमेस्टर दिए गए हैं।
फोर्थ सेमेस्टर में आपको बताया गया कि यहाँ पर क्रेडिट सिस्टम है, आपको 80 क्रेडिट जो है यहाँ पर फोर्थ सेमेस्टर में पूरे करने हैं। अब ये क्रेडिट क्या होता है, तो आपके सब्जेक्ट जो है वो क्रेडिट में डिवाइड किए गए हैं, यानी कि दो क्रेडिट, चार क्रेडिट, छः क्रेडिट में आपके सब्जेक्ट जो हैं वो डिवाइड किए गए हैं। सब्जेक्ट क्रेडिट के हिसाब से आपके सब्जेक्ट को उतने मार्क्स में डिवाइड किया गया है। और अगर आपको क्रेडिट सिस्टम के बारे में नहीं पता है तो आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको बताया गया कि आपका पेपर कितने मार्क्स का होता है, कितने क्रेडिट का होता है। इसका लिंक जो है मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो यहाँ पर आपका जो प्रोग्राम है वो सेमेस्टर में यहाँ पर डिवाइड किया गया है, first semester, second semester, third semester और फोर्थ सेमेस्टर। सबसे पहला जो स्टूडेंट्स का डाउट है वो ये है कि हमारा ये जो एमकॉम का प्रोग्राम है वो सेमेस्टर वाइज है या ईयरली वाइज है। तो यहाँ पर आपका जो ये प्रोग्राम है वो न्यू पैटर्न में है, क्योंकि पहले जो आपका एमकॉम का प्रोग्राम था, जो ओल्ड पैटर्न का प्रोग्राम था, वो आपका ईयरली बेस्ड था। पर यहाँ पर ये जो आपका प्रोग्राम है वो सेमेस्टर बेस्ड कर दिया है। पर यहाँ पर आपका प्रोग्राम सिर्फ सेमेस्टर बेस्ड है, पर आपकी सारी चीज़ें जो हैं वो आपकी ईयरली बेस्ड होंगी, यानी कि आपके एग्जाम भी ईयरली बेस्ड होंगे और आपके Assignment भी ईयरली बेस्ड सबमिट होंगे। यानी सिर्फ आपका प्रोग्राम जो है वो सिर्फ सेमेस्टर बेस्ड डिवाइड किया गया, यानी आपको सिर्फ सब्जेक्ट जो हैं वो सेमेस्टर बेस्ड के हिसाब से यहाँ पर सिलेक्ट करने। जैसे यहाँ पर सेमेस्टर वन में आपको चार सब्जेक्ट दिए गए, M C O zero one, M C O zero four, M C O zero five, M C O zero twenty one. इसके बाद सेकेंड सेमेस्टर, थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर, यहाँ पर टोटल सारे सब्जेक्ट आपको दिए गए हैं, यानी चार सेमेस्टर में ये आपका जो प्रोग्राम है डिवाइड किया गया है। इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर जब हम नीचे जाते हैं तो यहाँ पर आपको ये मीडियम बताया गया है। तो ये जो प्रोग्राम है ये इंग्लिश तो ये जो प्रोग्राम है ये इंग्लिश और हिंदी दोनों में ऑफर किया जाता है, यानी आप इंग्लिश में भी और हिंदी में भी दोनों लैंग्वेज में आप ये प्रोग्राम कर सकते हैं। साथ के साथ यहाँ पर आपको टू इयर्स और फोर इयर्स दोनों आपको ड्यूरेशन दिया गया है, यानी मिनिमम दो इयर्स में आप ये प्रोग्राम कंप्लीट कर सकते हैं और मैक्सिमम आप चार ईयर में ये प्रोग्राम कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस बताया गया है। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस ये है कि सबसे पहले तो आपकी फर्स्ट ईयर की Fees यहाँ पर जाती है। फर्स्ट ईयर की Fees जाने के बाद आपकी जो सेकंड ईयर की Fees है वो एक ईयर पूरा होने के बाद यहाँ पर आपकी Fees जाती है। और इसके बाद अगर आप नीचे जाते हैं तो नीचे जाने के बाद आपके एग्ज़ाम और Assignment के बारे में बताया गया है। सबसे बड़ा स्टूडेंट्स का डाउट वो ये है कि आपके एग्ज़ाम कब होते हैं और Assignment कब सबमिट होते हैं। तो आपके जो एग्ज़ाम है उसका सेवेंटी परसेंट वेटेज है और आपके Assignment का थर्टी परसेंट वेटेज है। आपके जो Assignment है वो आपके सेमेस्टर वाइज आपका प्रोग्राम है, पर आपके Assignment एक साथ सबमिट होंगे, यानी कि फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के मिलाकर आपको एक साथ Assignment सबमिट करने होंगे। अगर आपका जनवरी का एडमिशन है तो आपको सितंबर में फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के मिलाकर एक साथ Assignment सबमिट करने होंगे। मैंने बहुत सारे स्टूडेंटों से जो एमकॉम के स्टूडेंट्स हैं उन्होंने अपने स्टडी सेंटर में भी पूछा है और स्टडी सेंटर का कहना है कि फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के जो Assignment है वो एक साथ ईयरली मोड में सितंबर में सबमिट होंगे अगर आपने जनवरी 2022 सेशन में एडमिशन लिया है। और अगर आपका जुलाई 2022 सेशन का एडमिशन है तो आपके मार्च में फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के मिलाकर दोनों Assignment एक साथ सबमिट होंगे। इसके बाद यहाँ पर आपके एग्जाम के बारे में बताया गया है, तो एग्जाम के लिए यहाँ पर आपका 70% वेटेज है और Assignment का 30% वेटेज है। एग्जाम जो है आपके यहाँ पर साफ-साफ लिखा हुआ है कि एवरी ईयर आपका जून और दिसंबर सेशन में एग्जाम कंडक्ट करवाया जाता है। आप जून में भी एग्जाम दे सकते हैं, दिसंबर में भी, पर आपका जो टाइम पीरियड है वो कंप्लीट होना चाहिए। यानी कि आप जब एक साल कंप्लीट हो जाएगा, यानी अगर आप जनवरी के स्टूडेंट हैं तो दिसंबर में आपके आपके दोनों सेमेस्टर के मिलाकर एग्जाम कंडक्ट करवाए जाएंगे, यानी फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर के मिलाकर एक साथ आपके ईयरली मोड में आपके दिसंबर में एग्जाम लिए जाएंगे। अगर आपने जुलाई 2022 सेशन में एडमिशन लिया है तो आपके फिर जून में, जून 2023 में एक साथ फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के मिलाकर एग्जाम लिए जाएंगे। यानी कि जुलाई के एग्जाम जून में और जनवरी के एग्जाम दिसंबर में एक साल बाद दोनों सेमेस्टर के एक साथ एग्जाम लिए जाते हैं। और अगर आपको Assignment बनाने आपको नहीं पता Assignment कैसे बनाते हैं, तो आपको क्या करना है, आपको IGNOU की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाना है, आपको डाउनलोड वाले ऑप्शन में जाना है। यहाँ पर आपको नीचे Assignment का ऑप्शन नजर आएगा, आपको इस ऑप्शन पे जाना है। यहाँ पर then आपको एमकॉम का ऑप्शन नजर आएगा, आपको एमकॉम पे क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपका 2022 में ये एमकॉम का न्यू प्रोग्राम आया है, क्योंकि इससे ही पहले आपका ये प्रोग्राम ईयरली बेस्ड हुआ करता था। तो आपको न्यू पैटर्न का जो प्रोग्राम है वो यहाँ पर उसके Assignment डाउनलोड करने हैं। तो यहाँ पर 2022 सेशन वाले सेशन में आपको देखना है, यहाँ पर फर्स्ट सेशन, यहाँ पर फर्स्ट सेमेस्टर का Assignment आपको मिल जाएगा। जब आप ये Assignment डाउनलोड करते हैं तो यहाँ पर आपको ये Assignment मिल जाएगा, आपको इसे डाउनलोड करना है। Then ये Assignment डाउनलोड करके आप इसे बना सकते हैं। यह Assignment जनवरी वाले स्टूडेंट्स प्लस जुलाई वाले स्टूडेंट्स बना सकते हैं, यानी जिन्होंने जनवरी 2022 में और जुलाई 2022 में एडमिशन लिया है तो आप इस Assignment को बनाकर कंप्लीट कर सकते हैं। इसके बाद स्टूडेंट्स का डाउट यही बना हुआ है कि हमें Assignment सेमेस्टर वाइज सबमिट करने हैं या ईयरली वाइज, तो आप अपने स्टडी सेंटर या रीजनल सेंटर पर जाकर कंफर्म कर सकते हैं कि हमें Assignment जो है वो सेमेस्टर वाइज सबमिट करने हैं या फिर ईयरली वाइज सबमिट करने हैं। क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंटों से मैंने भी पता किया है तो उनका कहना है कि Assignment जो है वो एक साथ फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के ईयरली मोड में सबमिट होंगे। आप भी एक बार पता कर सकते हैं और मुझे बता सकते हैं कि आपके Assignment कैसे सबमिट हो रहे हैं, सेमेस्टर मोड में या फिर ईयरली मोड में। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और दोस्तों अगर आपको इस प्रोग्राम से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम से जुड़ के वहाँ पर अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। धन्यवाद।